pahla pyar। पिछले एपिसोड में आपने देखा कि आनंद की रश्मि से मुलाकात होती है और एक बार फिर बचपन की यादें ताज़ा होती हैं। पर कहीं ना कहीं आनंद की आंखें अभी भी स्वाति की तलाश में थी। वही आनंद और स्वाति की बचपन की नोकझोंक कब उनकी आदत बन गई पता भी नहीं लगा। अब देखिए आगे।
अरे सुबह भी हो गई और मुझे पता भी नहीं चला। पुरानी यादों का नशा होता ही इतना प्यारा है।
आनंद उठकर घर के बाहर आकर देखता है
ये ये तो वही पेड़ है जहां मैं मेरी किटकिट को।
और बोलते हुए उसकी आंखें नम हो जाती हैं कि तभी वो वापस फ्लैशबैक में जाता है।
Roll number two Anand, stand up on your seat.
पूरी क्लास खुश होने लगती है। अब तो आनंद को डांट पड़ेगी, मजे आएंगे।
जी गुरुजी। फिर से गुरुजी, तुम्हें इतना टाइम हो गया है स्कूल में, पर अभी भी तुम यहाँ के तौर तरीके नहीं सीख पाए। चलो कोई नहीं, फिर भी ये लो तुम्हारा test paper and very good. मेरा टेस्ट पेपर? सर जी ने मुझे वेरी गुड कहा।
और स्वाति की ओर देखकर मुस्कुराता है। ये आनंद का बच्चा अब कुछ ज्यादा ही उड़ रहा है।
चलो स्वाति, आज इसे मजा चखाते हैं।
रेस्ट के बाद आनंद जब वापस अपनी सीट पर बैठता है तो क्लास में जोर से कुछ टूटने की आवाज आती है।
अरे अरे, लगता है आनंद का आज पेट खराब है, कैसी आवाजें निकाल रहा है। <laughs>
जोर से हंसने लगते हैं। आनंद उठकर देखता है तो उसके नीचे किसी ने चिड़िया का एक अंडा रख दिया था और वो फूट गया था, जिससे आनंद की पैंट पीली हो गई थी। आनंद घबराते हुए,
ये ये किसने किया?
हाँ, आनंद ने किया। Shame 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 shame.
Anand shame shame, Anand की पैंट पीली पीली पीली।
ये सब देखकर आनंद जोर से रोने लगता है। आज से पहले आनंद को इतना परेशान किसी ने नहीं देखा। आनंद बहुत तेज रोता हुआ बाहर भाग जाता है। स्वाति को ये सब देखकर बहुत बुरा लग रहा था। अरे ये क्या कर दिया हमने, लगता है इस बार आनंद बहुत हर्ट हुआ है। मजाक की भी हद होती है यार, हम सबने गलत किया। और स्वाति अपना स्वेटर उठाकर उसे बाहर देने जाती है। आनंद बगीचे में लगे एक पेड़ के पीछे छुपकर रो रहा था कि तभी,
अरे ये नन्ही चिड़िया इतनी क्यों परेशान है? जरूर किसी ने इसे तंग किया होगा।
वो चिड़िया बहुत तेज चिल्ला रही थी, बार बार क्लासरूम की ओर देखकर पंख फड़फड़ा रही थी कि आनंद उसके पास जाता है और देखता है कि चिड़िया के अंडे किसी ने नीचे गिराए हुए थे।
हे भगवान, ये क्या किया है शैतानों ने? इस नन्ही सी जान के बच्चों को मार डाला और मेरे नीचे अंडा रखकर मुझसे भी पाप करा दिया।
और रोता हुआ चिड़िया के पास जाकर उसे एक बर्तन में पानी और कुछ बिस्कुट के टुकड़े देता है। चिड़िया डरी हुई थी, पर आनंद का अच्छा बर्ताव देखकर उसके पास आकर पानी पीती है।
आनंद आनंद, ये लो मेरा स्वेटर बांध लो, तुम्हारी पैंट खराब हो गई ना।
ये नाटक बंद करो और मुझसे अभी कभी बात मत करना।
आनंद तेज बोलकर वहां से चला जाता है।
अरे ये तो बहुत नाराज है, इस बार हमारी मस्ती ने इसे कुछ ज्यादा ही परेशान कर दिया। कल जब ये आएगा मैं इसे सॉरी बोल दूंगी।
Next day in school, Anand classroom में आता है और स्वाति को अनदेखा कर सीधे ही अपनी सीट पर बैठ जाता है।
अरे आनंद तो मेरी ओर देख भी नहीं रहा, पर मैं इसे सॉरी कहकर रहूंगी।
आनंद रेस्ट में अपनी नन्ही दोस्त चिड़िया के पास जाता है और उसे बातें करता है। स्वाति पेड़ के पीछे खड़ी होकर सब देख रही होती है, पर वो कुछ नहीं बोलती और चली जाती है। कुछ दिन तक आनंद एकदम चुपचाप क्लास में बैठा रहने लगा, पर रेस्ट होते ही चिड़िया के पास दौड़कर चला जाता है। एक दिन
अरे वाह आनंद, ये कौन है?
कौन?
वही जिसकी वजह से आजकल तुम मेरी ओर देखते भी नहीं हो। कौन है वो, मुझे भी मिलाओ।
देखो स्वाति, तुम मुझे अच्छी लगती हो और मैं तुमसे इतने टाइम से फ्रेंडशिप करना चाहता था, पर मैं बुरा लड़का नहीं हूँ, बस छोटे स्कूल से आया हूँ।
आनंद मेरी बात तो सुनो।
पर अब तुम अंदर जाकर क्लास को बता दोगी कि मैं यहाँ एक बेजुबान पंछी से बातें कर रहा था बैठकर, और वो सभी मेरा मजाक बनाएंगे।
नहीं नहीं आनंद, मुझे बोलने तो दो।
जाओ तुम भी बना लेना मेरा मजाक, मुझे फर्क नहीं पड़ता। मेरी दोस्त है ना ये नन्ही चिड़िया।
तभी वो चिड़िया उड़कर स्वाति के कंधे पर बैठ जाती है और चीची चीची करने लग जाती है।
देखो आनंद, तुम्हारी दोस्त ने तो मुझसे दोस्ती कर ली, पर तुम तो मुझसे कितना गुस्सा हो।
स्वाति, तुम हमेशा मेरा मजाक क्यों बनाती हो?
अच्छा बाबा, I am sorry आनंद, आज से हम दोनों फ्रेंड्स हुए, पक्के वाले दोस्त।
दोनों हाथ मिलाते हैं।
ओके स्वाति, फ्रेंड्स।
तो आनंद, तुम इस छोटी सी दोस्त से रोज मिलते हो, तुमने इसका कुछ नाम रखा भी है या नहीं?
नाम? नहीं, मैं तो इसे चिड़िया बुलाता हूँ।
अरे बुद्धू, चलो इसका नाम रखते हैं। आज हमारी दोस्ती के दिन इसको नाम देते हैं। ये बहुत छोटी सी है तो इसका नाम रखते हैं किटकिट। कैसा रहेगा किटकिट?
अरे वाह, किटकिट तो बहुत प्यारा नाम है। देखो, किटकिट को भी सुनकर बहुत अच्छा लगा।
आनंद, यहाँ पर तो बहुत सारे लोग हैं, क्यों ना तुम किटकिट को अपने साथ ही ले जाओ?
आनंद को स्वाति की बात ठीक लगती है और वो अगले दिन किटकिट को अपने साथ घर ले आता है। दरवाजे पर खटखट। आनंद सामने देखता है, रश्मि आ चुकी है। अरे आनंद, तुम इतना मुस्कुरा रहे हो, जरूर किसी को याद कर रहे हो। दोनों जन वहीं बैठकर पुरानी बातें करने लगते हैं। अच्छा आनंद, तो कॉलेज में तुम्हारी गर्लफ्रेंड तो बनी होगी?
सच बताऊं रश्मि, इस जगह को छोड़ने के बाद मेरा कहीं दिल भी नहीं लगा। मैं बस इस जगह यहाँ के लोग को ही सोचता रहता था।
और क्या? बोलो ना आनंद, तुम और स्वाति तो बहुत अच्छे दोस्त बन गए थे, फिर तुम यहाँ से चले क्यों गए?
रश्मि, मैं स्वाति से बहुत गुस्सा हो गया था। मुझे उसकी शक्ल भी नहीं देखनी थी, तो मैं मेरी माँ के पास चला गया था और कभी भी वापस ना आने का ठान लिया था, ताकि स्वाति को मेरी याद आए। और फिर देखते ही देखते इतने साल बीत गए।
आनंद, तुम स्वाति से कहीं उस बात पर गुस्सा तो नहीं हो गए थे? चुप हो जाती है।
बोलो रश्मि, किस बात पर? क्या बोलना चाहती हो? बोलो।
अब आगे देखिए कि आखिर आनंद और स्वाति के बीच इतनी अच्छी दोस्ती होने और किटकिट के आने के बाद इनकी दोस्ती कितनी गहरी होती है और कैसे टूट भी जाती है। जानने के लिए देखिए अगला एपिसोड।